अस्सलाम वालेकुम student, this is Arsalan Siddiqui और एक और वीडियो में आपके साथ आ चुके हैं। दोस्तों, हमने लास्ट वीडियो के अंदर Regression के पार्ट डिस्कस किए थे, Regression के कैलकुलेटर की ट्रिक्स भी देखी थी। तो दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर हम डिस्कशन जो अपनी स्टार्ट करेंगे वो Correlation से करेंगे कि सर क्या होता है Correlation, क्योंकि Regression एंड Correlation दोनों मर्ज किए हुए हमारे पार्ट में स्टडी डेस्क के अंदर। तो दोस्तों, आप Correlation को देखते हैं। सर Correlation बताता क्या है? सर Correlation बताता है रिलेशनशिप। सर Correlation बताता है relationship between two variables. Sir Correlation क्या बताता है? Correlation बताता है sir relationship between two variables. अब सर ये दो वेरिएबल्स सर वही वेरिएबल्स हैं जो अभी हमने डिस्कस किए हैं लास्ट वीडियोस के अंदर, डिपेंडेंट वेरिएबल और सर इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। ठीक है सर। तो दोस्तों अब जब रिलेशनशिप की बात आती है तो रिलेशनशिप कितनी तरह की होती है वो देख लेते हैं। सर रिलेशनशिप होती है पॉजिटिव, सर या तो पॉजिटिव रिलेशनशिप होगा या तो सर नेगेटिव रिलेशनशिप होगा, और सर एक थर्ड केस भी है जिसको हम लोग बोलते हैं नो रिलेशन, कि सर इनके बीच में रिलेशन ही नहीं है, एक्स और वाई की वैल्यूज़ के बीच में सर रिलेशन ही नहीं है। सर पॉजिटिव रिलेशन किसको बोलते हैं, हम देखते हैं पॉजिटिव रिलेशनशिप। सर अगर मैं एक स्कैटर डायग्राम ड्रॉ करता हूँ, ये एक्स एक्सिस हो जाएगा, ये वाई एक्सिस हो जाएगा, तो सर पॉजिटिव रिलेशनशिप क्या होता है कि सर पॉजिटिव रिलेशनशिप में ये होता है कि सर एक्स की वैल्यूज़ अगर बढ़ेंगी तो वाई की वैल्यूज़ भी बढ़ेंगी, सर एक्स की वैल्यूज़ बढ़ेंगी तो वाई की वैल्यूज़ भी बढ़ेंगी। सर इस तरीके से कोई एक पॉइंट्स में अगर लगाता हूँ तो सर इस तरीके से पॉइंट आ रहा होता है। सर अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, Regression लाइन में ड्रॉ करता हूँ, ठीक है सर, तो सर इस केस के अंदर क्या हुआ, क्योंकि ये स्कैटर डायग्राम है तो मैं पॉइंट्स को कनेक्ट नहीं करता, तो सर जितने अगर पॉइंट जो है लाइन के क्लोज टू होंगे तो वो परफेक्ट पॉजिटिव Correlation होगा। सर जितने लाइन से थोड़े से डिस्पर्स होंगे तो सर वो पॉजिटिव Correlation होगा। और सर इनका जो स्लोप आएगा सर वो स्लोप कौन सा होगा, सर वो अपवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा। सर इनका जो स्लोप होगा वो कौन सा होगा सर, अपवर्ड स्लोपिंग होगा। सर अपवर्ड की तरफ मूव कर रही होंगी क्योंकि एक की वैल्यूज बढ़ेंगी तो सर दूसरी की वैल्यूज भी साथ साथ इंक्रीज होंगी। सर ये होता है positive relation, positive correlation. Sir positive correlation में एक परफेक्ट पॉजिटिव Correlation भी देखा है और सर एक हमने पॉजिटिव Correlation भी देखा है। ठीक है सर, परफेक्ट पॉजिटिव में क्या होगा सर के Regression लाइन के आपके क्लोज टू होंगे बहुत पॉइंट्स, ठीक है सर। और परफेक्ट पॉजिटिव पॉजिटिव Correlation के अंदर सर Regression लाइन के थोड़े थोड़े से दूर भी हो सक दूर होंगे पॉइंट जो है। सर सिमिलरली अगर मैं नेगेटिव Correlation की बात करता हूं तो नेगेटिव Correlation के लिए मैं अगेन मैं आपके सामने एक ग्राफ बनाता हूं एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस का।
सर इस केस में क्या होगा कि अगर x की वैल्यूज लेफ्ट से बढ़ रही हैं तो y की वैल्यू जो है वो कम हो रही होंगी, y की वैल्यू सर कम हो रही होंगी। तो सर इस कुछ इस तरीके से जो है वो पॉइंट्स मेरे पास आ रहे होंगे, कुछ इस तरीके से मेरे पास पॉइंट्स आ रहे होंगे। तो सर ऐसा हो रहा होगा कि अगर x की वैल्यूज बढ़ रही हैं तो y की वैल्यू सर क्या हो रही है, डिक्रीजिंग पर। सर इनवर्स रिलेशनशिप होगा between x and y। Sir ये पॉजिटिव में क्या था कि सर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थे दोनों, पॉजिटिव रिलेशन में सर क्या थे, वेरिएबल x और वेरिएबल y दोनों जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। सर यहाँ पे x और y क्या है सर, इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो सर इस केस के अंदर भी अगर Regression लाइन के क्लोज टू हो गए आपके पॉइंट्स तो सर आप क्या बोलेंगे कि ये परफेक्ट नेगेटिव Correlation है। और सर अगर Regression लाइन के थोड़े थोड़े से दूर है और डाउनवर्ड स्लोपिंग ही कर्व है, इनका कर्व क्या होगा सर, डाउनवर्ड स्लोपिंग। और सर अगर डाउनवर्ड स्लोपिंग ही कर्व है तो आप क्या बोलेंगे सर कि ये इनके बीच में कौन सा रिलेशनशिप है सर, नेगेटिव रिलेशनशिप है। सर पॉजिटिव रिलेशनशिप के अंदर क्या होता था कि आपके पास जो ग्राफ होता था वो अपवर्ड स्लोपिंग होता था। सर नेगेटिव रिलेशनशिप में क्या होता था कि आपके पास जो ग्राफ होता था वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता था। फिर सर बात करते हैं नो Correlation की। सर जब मैं नो Correlation के लिए डायग्राम में ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरीके से पॉइंट्स होंगे। सर कुछ इस तरीके से मेरे पास जो है वो पॉइंट्स आ रहे होंगे एक्स के और वाई के। तो मैं बोलूँगा कि सर इन दोनों वेरिएबल्स, वेरिएबल एक्स और वेरिएबल वाई के बीच में सर नो रिलेशन है, नो रिलेशन सर कोई रिलेशनशिप नहीं है। जी दोस्तों, तो दोस्तों हमने ये देखा सर Correlation क्या होता है। सर Correlation बताता है relationship between two variables. Sir two variables कौन से थे सर, वो डिपेंडेंट और वही इंडिपेंडेंट वेरिएबल। सर फिर हमने रिलेशनशिप को देखा तो हमने देखा कि सर पॉजिटिव रिलेशनशिप भी होता है, नेगेटिव रिलेशनशिप भी होता है और सर नो रिलेशन भी होता है। सर पॉजिटिव के अंदर हमने देखा दो चीजें, परफेक्ट पॉजिटिव रिलेशनशिप और पॉजिटिव रिलेशनशिप। नेगेटिव के अंदर भी दो चीजें मैंने आपको बताई, परफेक्ट नेगेटिव और सर नेगेटिव। ठीक है सर, परफेक्ट पॉजिटिव रिलेशनशिप कब होगा, जब आपके Regression लाइन के सारे पॉइंट्स क्या होंगे, क्लोज टू होंगे। सर पॉजिटिव रिलेशनशिप कब होगा, जब अपवर्ड स्लोपिंग ही कर्व होगा और लेकिन पॉइंट्स थोड़े से Regression लाइन के दूर दूर होंगे। सर नेगेटिव रिलेशनशिप में हमने देखा कि सर एक की वैल्यू बढ़ रही थी और दूसरी की वैल्यू डिक्रीज हो रही थी। इसी सिमिलरली जो हमने जो ग्राफ बनाया सर वो ग्राफ कौन सा होगा सर, वो डाउनवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा, डाउनवर्ड स्लोपिंग ग्राफ होगा। और सर अगर इसके इस Regression लाइन के क्लोज टू होंगे तो परफेक्ट नेगेटिव Correlation होगा, Regression लाइन के दूर दूर होंगे और डाउनवर्ड स्लोपिंग होगा तो नेगेटिव Correlation होगा। सर फिर हमने थर्ड रिलेशनशिप दिन के बारे में हमने डिस्कस करी, क्या sir, no relation. Sir no relation कब होगा सर, जब इस तरह के जब मैं स्कैटर डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो सर इस तरह की मेरे पास वैल्यूज आ रही, इस तरह की मेरे पास जो है वो डायग्राम बनेगी। सर अब बात ये होती है कि क्या Correlation के लिए हमेशा मुझे स्कैटर डायग्राम बनानी पड़ेगी, क्या कोई या कोई कैलकुलेशन ही परफॉर्म करूंगा? तो दोस्तों कैलकुल अगर मुझे रिलेशनशिप देखना है, सर अगर मुझे रिलेशनशिप देखना है तो मैं दो चीज़ें परफॉर्म कर सकता हूँ। तो पहली चीज़ कौन सी मैं स्कैटर डायग्राम बना लूँ, मैं क्या बना लूँ, स्कैटर डायग्राम बना लूँ, इस तरह की मैं वैल्यूज अपनी प्लॉट कर लूँगा डायग्राम के ऊपर, तो मुझे पता चल जाएगा सर रिलेशनशिप कैसा है, पॉजिटिव है नेगेटिव है। सर या तो मैं क्या बना लूँ, क्या कैलकुलेट कर लूँ, coefficient of correlation, coefficient of correlation. Sir या तो मैं कोएफिशिएंट ऑफ Correlation कैलकुलेट कर लूँ तो मुझे पता चल जाएगा वहाँ की वैल्यू से भी कि सर इनके बीच में परफेक्ट नेगेटिव Correlation है, परफेक्ट पॉजिटिव Correlation है, पॉजिटिव Correlation है, नेगेटिव Correlation है, या कोई रिलेशन है ही नहीं इनके बीच में। सर अब क्या होता है कोएफिशिएंट ऑफ Correlation, क्या फॉर्मूला होता है, किस तरीके से इसकी एप्लीकेशन होती है, क्या क्या चीज़ें होती हैं, सर वो हम इंशाअल्लाह ताला आपसे जो है वो, अ, नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।